आदाम नाजरीन में नाज मिर्जा आवाम डिवी खबरनामे में आपका खेर मगदम है आई डालते हैं सबसे पहले आज की हमसुरकियों पर एक नजर रुपने असंबली के हाथों मुख्तलिफ डिवीजन्स में तरखियाती कामों का संगे बुनियाद शहर को खुबसूरत और साफ सुत्रा बनाना हमारा नस्बुलैन गुरुपने असंबली का बयान और मज़िद काम करवाने का अज्म क्रिशना ट्रिवबिनल के फैसले से तेलंगाना सरकार मुतमाइन नहीं है 25% अवाम को 12% पानी की इजराई हैरत तंगेज सुप्रीम कोर्ट से दर्खास करने का मनसुबा मरकाजी हकुमत अंदरुन तिन दिन मनसुख शुजा नोटों को अस्तरेनों बहाल करे सरमायादारों को फाइदा गरीबों को मुश्किलात बगावत कर देने अर्विन केजरिवाल का मरकाजी हकुमत को इंतबा नोटों की तबदीली पहले ही अवाम के लिए मुसिबत बनी हुई थी अवाम को साड़े चार हजार रुपिये ही फराम किये जा रहे थे मगर अब सिर्फ दो हजार रुपिये ही तक्सीम होंगे माशी सेक्रेटरी का इनकेशाफ नाजरीन खबरों के आगास से खबल सुनने की सादत हासिल करेंगे इर्शाद रब्बानी और फर्माने नबवी बिस्मिल्लाहि रुर्मान रहीम अल्लाह सुबाना ताला के नम से शुरू जो बड़े बहरबान नहायती रहम वाले है हमने बिल्यकीन बनी इसराइल से एहद और पैमान लिया और इनकी तरफ रसूलों को भेजा जब कभी रसूल इनके पास वो अहकाम लेकर आए जो उनकी अपनी मन्शा के खिलाब थे तो उनों ने इनकी एक जमात की तक्जीब की और एक जमात को खतल कर जाला और समझ बैटे के कोई पकड़ ना होगी पस अंदे बहरे बन बैटे पिर अल्लह ताला ने इनकी तौबा कुबल की और इसके बाद भी इन में से एकसर अंदे बहरे हो गए अल्लह ताला इनके आमाल को बखुबी देखने वाला है बेशक वो लोग काफिर हो गए जिनका खाल है कि मसी इबन मर्यम ही अल्लह है हलांके खुद मसी ने इन से कहा था कि आई बनी इसराहिल अल्लह ही की अबादत करो जो मेरा और तुमारा सुब का रब है यकीन मानो के जो शक्स अल्लह के साथ शरीक करता है अल्लह ताला ने इस पर जन्नत हराम कर दी और इसका ठिकाना जहन्नुमी है और गुन्यगारों की मदद करने वाला कोई नहीं होगा सुरत अल्माईदा आय सत्तर ताबहत्तर बिसमिल्लाहिर रुहमान रहीम अबुसाइद खुद्री रज्यालाहिर से रिवायत है के नभी करीम ने फर्माया जब तुम में से कोई शक्स नमाज में भूल जाए और ये ना जाने के इसने तीन रकात पड़ी है के चार तो से चाहिए कि अपना शक्त दूर करे और यगीन हासिल करे और फिर सलाम से पहले दो सच्दे कर ले अदिस मुबारे का अहमद मुस्लिम अबुदाउद अब खबरी तफसील से रुखने असंबली बीगाला गनिश गुपता के हातों डिवीजन 21, 37 और 45 में तरखियती कामों का संगे बुनियाद रखा गया उन्होंने कहा के शहर में मतादित तरखियती काम शिरू किये गए है शहर को खुबसूरत और साफसुतरा बनाना हमारा मकसद है रुखने असंबली निजामबाद अर्बन बीगाला गनिश गुपता ने आज शहर के मतादित डिवीजन्स में तेजर रफ्तर दोरा करते हुए कई तामिरी औ तरखियती कामों का संगे बुनियाद रखा इस मौके पर इनके हमरा मेर बलदिया आकुला सुजाता कमिशनर बलदिया सीहेश नागेश वर्राओ, कार्पोरेटर मुहमद नसीर, खाइद टी आरेस, हलीम खमर, मुझाहिद बबू डिप्टी मेर अमे फहीम के अलावा दिगर मौजूद थे अमेले ने डिविजन 21,345 में एक करोड की मालियत से मुतादी तरखियती कामों का संगे बुनियाद रखा मुखामी कार्पोरेटर मुहमद अब्दुल्खुदूस, मीर परवेज अली और अमे अजिम ने महमानों का استقبال किया अमेले ने बताया के जर्नल फंड के अलावा मरकजी हुकूमत के फंड से तरखियती काम अंजाम दिये जा रहे हैं उन्होंने बताया के हर डिविजन को 10 लाक रुपी फंड मकतस किये गए हैं और जल्दी मजजिस फंड की मनजूरी अमल में आईगी उन्होंने कहा के शहर को साफ सुत्रा और खुबसूरत बनाना हमारा मकसद है इसके लिए मुम्किना कोशिश की जा रही है बाल्दी फंड के अलावा एममेले और एमपी फंड से भी तरखियती काम अंजाम दिये जा रहे हैं अधे विदंगा वीलाइनन नी अंटे जनरल फांड्स गाऊच्चू अधे विदंगा रास्टर प्रभुत्वान केंदर प्रभुत्वाम ने चोचे टेट वड़ने मिदूल गाऊच्चू अधे विदंगा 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 निजामबाद मुन्सिलल गाऊच्चू अमिले के हाथो डिविजन बीस में 20 लाक की लागत से सिसी ड्रेन और कलवर्स की तामीर के लिए संगे बुनियाद रखा गया मुहम्मद अवेजाहमत ने बताया कि इनके डिवीजन में कई काम अंजाम पा चुके हैं और मज़ीद काम जल्दी शिरू किये जाएंगे रुकने असंबली निजाम अबाद बीगाला गनेश गुपता ने आज डिवीजन 20 में 20 लाक रुपीय की लागत से सीसी ट्रेन और कलवर्ट्स की तामीर के लिए संगे बनियाद रखा इस मौके पर इनके हमरा मेर बल्दिया आकुला सुजाता और कमिशनर बल्दिया सीहेच नाग इश्वर्राव के अलावा दिगर मौजूद थे मुखामी कार्पोरेटर मुहमत अवेज अहमत ने मेमानों का इस्तिक्बाल किया उन्होंने बताया कि डिविजन में मतादित काम बाखी है जिसके लिए काफी फंड्स की जरूरत है उन्होंने रुकने असंबली से खौहश की कि इस डिविजन के लिए खुससी फंड्स मक्तस किये जाएं और फिल फॉर मज़िद 20 लाग रुप्य फंड्स की इजराई अमल में लाई जाए अवेज सहमत ने बताया कि अब तक इनके डिविजन में मतादित तरखियाती काम अंजाम दिये जा चुके है और आगे मज़िद काम अंजाम पाएंगे उन्होंने बताया कि डिविजन में मज़िद कई काम मन्जूरा है कई वजिफा हासिल करने वाले अफराद के वजिफजात को रत कर दिया गया था जिसके बास से जईव औ नादर अफराद में बेचैनी फैली हुई थी इन से मतालिबा किया गया था कि वो अपनी हायात का सबूत पेश करे और अपनी उल्यों के निशान और आइरिश करवा कर सेटिफिकेट्स हासिल करे इस हिदायत के बाद पी एफ आफिस में वजिफ़क और अफराद की खतारे लग गई पी एफ कमिशनर ने बताया कि इन वजिफ़क और अफराद को परेशान होने की जरूरत नहीं है उन्होंने बताया कि बाखायद हयाद रहने का सबूत पेश करने के लिए तिस नौम बर तक की महलत हासिल है जबके उंगलियों के निशान और आईरिश के लिए पंदरा जनवरी तक की महलत है इस दर्मियान वजिफ़ों की इजराई चारी रहेगी उन्होंने बताया कि रोजाना एक ता दो हज़ार अफराद इस दफ्तर से रुजू हो रहे है उन्होंने कहा के जलबाजी और अफरात अफरी की कोई जरूरत नहीं है सुकून हो एत्मिना से वसीफ़याब अफरात काम करवा ले रुखने असंबली बोधन ने बैंक से अपने पुराने नोट तबदील करवा कर नए नोट हासिल किये उन्होंने कहा के मरकजी हुकूमत की कोशिश सही थी मगर नाकिस मनसुबा बंदी ने इसको अवाम के लिए मुसीबत का बाइस बना दिया रुखने असंबली बोधन शकील आमिश ने आज बोधन के एक बैंक से अपने नोटों के तबदीली करवाई उन्होंने अपने पुराने नोटों को तबदील करवाते हुए 3000 रूपिय के नए नोट हसिल किये इस मौाके पर बेंक के अमले ने अपनी तमाम दफ्तरी कारवाई को पूरा करने के बाद रुपने असंबली को नए नोट हवाले किये और फिर शनाखते लिए अमले की अंगली पर उसी तरह शनाखती सिहाई लगाई जैसे के इंतिखाबात में वोट डालने के मौके पर लगाई जाती है बाद इसां एमले ने खतार में खड़ी हुई अवाम से गुटगू करते हुए बताया के बैंक में कारवाई तेजर रफतर अंदाज में की जा रही है और जल्द ही इनके नोटों को तबदिल किया जाएगा बाद इसां शकील आमेर ने सहाफ़ती बयान देते हुए कहा के पांसोर हजार के नोटों के मनसुखी और नए नोटों की इजराई का मरकजी हुकूमत का फैसला इंतहई मुनासिव खाबिल सताईश और मुल्क के मफाद में था लेकिन इस पर अमलावारी का जो मनसुखा तयार किया गया वो इंतहे नाकिस और पेचिता है जिसकी वज़े से अवाम को नाखाबिल बयान मसाइल का शिकार होना पड़ रहा है और अवाम अवाखराजात की रखम से भी महरूम है बिल खुस्स बीमारी शादी अमवाद या सफर के मौके पर लोगों को शदितरीन मुश्किलातों मसाइल का सामना करना पड़ रहा है उन्होंने मरकजी हुकुमत से मुतालेबा किया के वो फौरीन मसाइल की एकसुई के तेजरफतार इगदामात करें ताकि अवाम को रहत नसीब हो नाजरीन अब देखेंगे रियासती, खौमी और आलमी मंजर नामा अंदरून तीन दिन मनसुख शदा नोटों के चलन को शिरू किया जाए बासूरत दिगर बगावत कर दी चाहेगी, मरकजी हुकुमत को देली के वजिर आला का इंतबा मरकजी हुकुमत की जानिक से पांसो और हजार के नोटों की मनसुखी का मामला अब शदीद रूख एक्तियार करता जा रहा है जिसकी वज़ा से हुकुमत की नेकनियती को अवाम शक्की नजर से देख रही है मशरूत तबदिली महज़ गरीब अवाम के लिए ही रखी गई है जबके कोई सरमायदार नोटों की तबदिली के लिए परेशान या सरगरदा नजर नहीं आ रहा है और बैंकों और एटियम संटरों पर अवामी तबील तरीन खतार मज़ीद तबील होती जा रही है अवाम के पास अब अखराजात के लिए भी रखम मौजूद नहीं है कई भी मार इलाज से महरूम हो चुके हैं शादियां रुकी हैं और भी बेशुमार ऐसे मसाइल पैदा हो रहे हैं जिनको लेकर अवाम में बरहमी पैदा होती जा रही है यह मसला अवाम के लिए इंद्धा हसास वो संगिन बना हुआ है इस मसले को लेकर अपोजिशन जमातों ने भी सखत माखुफ एक्तियार कर लिया है पारलिमानी इजलास में इस नोटों की तबदीली को लेकर अपोजिशन ने सखत माखुफ एक्तियार किया पारलिमानी अराकी ने पार्डिमेर्ट से मार्च करते वे सद्धा जमूरिया तक पहुँचे और इन से इस मामले में मदाखलत करने और नोटों की मनसूरी के आहकाम को कलदम करने का मतालबा किया तिर्नमौल कांग्रेस और आमाधी पार्टी ने इस मामले में सक्त रवाया एक्तियार किया है अर्विन कज्रिवाल ने इज़ाम आयत किया कि मरकजी हुकमत ने सर्मायदार अफराद को फैदा पहुंचाने के लिए ही नए नोटोक को मतारूफ करवाया है उन्होंने दो टोक अन्दाद में कहा कि सब्दिली से आम आदमी को कोई फैदा नहीं होगा बलके गरीब और मतवस्त तबखा इनके ही मसायलों मुश्किलात का शिकार बन रहा है हकुमत की ये पालिसी काला धन को बहार निकालने के लिए नहीं बलके सर्मायदारों के काले धन को सफेद करने के लिए है उन्होंने मरकश ख़गमत को इंतबा दिया के वो फ़ोरी नोटों की मन्सुख्य के फैसले से दस्भरदारी एक्त्यार करें नोटों को पहले ही की तराज चारी रखें उन्होंने हुकुमत को तीन दिन का वक्त दिया है और मुतालबा क्या है कि मरकज हुकमत अलुन तोनियों पुराने पांसो और हजार के नोटों को बहाल कर दे बसुरत दिगर कज्रिवाल ने इंतिबा दिया है कि इसके बाद अवाम शल्कों पर निकल आएगी और मुल्क की तारिख का सबसे बड़ा इहतिजाज मुनजब क्या जाएगा और मरकज हुकमत के खिलाफ मगावत कर दी जाएगी और जिबरन नोटों के चलन को रायच करने की अवाम खुद कोशिश करेगी इस सदन के माध्यम से राष्ट पतीजी से अपील करना चाहता हूँ कि इस स्कीम को तुरंट वापस लिया जाए काला धन के खिलाफ हम भी हैं अगर दुबारा इस स्कीम को लाना है सोच समझ के लाओ टाइम दो जंता को एक महने का दो महने का टाइम दो और सारी तैयारी करके लाओ हम आपका साथ देंगे अच्छा क्राम करो हम आपका साथ देंगे लेकिन आज ये जो स्कीम है अगर ये वापस नहीं ली गए ये पूरा देश बैढ़ जाएगा इस पूरे देश की अर्थ वे वस्ता बैढ़ जाएगी इस कीम को तुरंट वापस लिया जाए और राश्च्पती जिसे निवेदन करते हैं कि ये जितने कागज हैं इनके जाच के लिए सुप्रिम कोट को लिखें ताकि सुप्रिम कोट के इसके उपर एससाइटी बिठा के इसके जाच कराए बहुत बहुत शुक्री मखालिफत करते होगे कहा कि 25% अवाब को सिर्फ 12% पानी देना इनसाफ नहीं है दूसरी जानी महाराश्टा और करनाटा का हकुमत ने मामले में मदाखलत करने से इंकार कर दिया सुप्रिम्कोर्ट ने इस मामले की अगली समाथ 18 जनौरी तक मलतवी कर दी पांसोर हजार के नोटों की मनसुखी ने तलंगाना सेक्रेटरेट की अमारत के तामीरी कामों में रुकावट डाली नोट बंदी के बाद रियासत खसारे का शिकार बनी हुई है पांसो और एक हज़ार की करणसी यह पर पांधि觉न लगाने के फैसले ने त्रेशन एक परियासत की आमदने में यह इस दाला है। नाजरीन अब लेंगे एक छोटा सा वखवा हाप्टिकल्स की दुनिया में एक तहल का खाईस इजाफा एतिमाद वबरसे का नाम हाप्टिक्स संटर शेह निजामबाद का सुबसे खुबसुरत और बाविकार शोरूम जहां मुनफरिद वो मियारी ग्लासेस का वसीतर खजाना दिदाजे फ्रेम और संग्लासेस आखों की तश्कीश के बाद आपके चेहरे को दिलकश वो दिलफराइब बनाने वाले खौमियो आलमी ब्रांड के आलाव मियारी ग्लासेस इंत्याही मुनासिप कीमतों में दस्तियाब हैं फैशन की दुएं में तैल का मचाने और आखों की निगधाश वो तहफूस के लिए आप्टिक्स सेंटर के इंत्याई आलाव मेरी किलासेस रेबान के मुसलिमा डिलर जहां रेबान के आलमीर सते के मकबूलों पसंदा किलासेस का खजाना आपका मुंतजीर है तो फिर तश्रीफ लाईए आप्टिक्स सेंटर पर हमारा पता नोट फरमाएं आप्टिक्स सेंटर रुबरू इंदूर सिटी इसकाइन सेंटर राजोकंदी आडिटिरियम रोड खलीलवाडी निजामबाद फोर नबराद नोट फरमाएं 966664353188567000 वकफे के बाद दो बारा आपका इस्तिखबाल है गरिब अवाम बैंकों के आगे तबील खतार लगाए हुए हैं तो दूसरी तरफ मुलाजमीन अपने फायदे हासिल करके चोड़ दर्वाजे से नोट तक्सिम कर रहे हैं एक जानिब करंसी तब्दिल करने के लिए आम लोग बेशुमार मुश्किलात का सामना कर रहे हैं तो दूसरी जानिब चंद बैंकों में काम करने वाले मुलाजमीन गर खानूनी तरीके से मुन्तखिब आफराद को करंसी नोट तब्दिल करके दे रहे हैं हैदरबाद में पेशाने वाला आईसा ही एक वाकिया कैमरे में खायत कर लिया गया जिसमें देखा जा सकता है कि एक शखस बैंक के पिछवारे में पर हुचदर इंतजार करता है और बैंक का एक मलाजम खिलकी से एक सो रुपी अवाली नोटों के कड़ी इससे थमा देता ह जिसे लेकर वह आसानी वहाँ से चला जाता है ये वीडियो इंटरनेट पर वाइरल होने के बाद मुक्तलिफ गोशों से बेंग इतजामिया के किरदार पर तर्खिदे की जा रही है नोटों की मनसुखी वो तब्दिली के मौामले को लेकर पारलिमेंट में हंगामा कांग्रेस और टीमसी ने इस मौामले में मुभाहिस का मुतालबा किया और तहरीक पेश की नोट बंदी मामले में पारलिमेंट के सर्माई एजलास के दूसरे रोज भी दोनों एवानों में मुखुब हंगामा हुआ अब नोटों की तबदीले में मज़िद कमी होगी अब साड़े चार हजार के बज़ाए दो हजार रुपिय ही दिये जाएंगे मरकजी हुकुमत ने आम लोगों को नई करेंसे हासल करने के लिए दरपेश मुश्कुलात में मज़िद इजाफा करते हुए एक दिन में करेंसे तबदील करने की हद को कम करने का फیصلा किया है माशी ओमर के सेकरेटरी शक्ती कांदास ने आज पर इस कानफरेंसे किदाब करते हुए बताया कि कल से करेंसी तब्दिल करने की हद को साले चार हजार रुपे से घटा कर दो हजार रुपे कर दिया जाएगा उन्होंने बताया कि बैंकों रेटिया मराकिस पर भीड को देखते हुए ये फैसला किया गया ताम शादि बीहा तकारिव और खेसानों को बड़ी रहाद दिते हुए उंहोंने बड़ी रखम की इज्राई को मनसूलि दे दी मनासिध तस्ताविजाब बताने पर शादि बीहा तकारिब के लिए ढायलाख रुपे जारी के जाएंगे इसी तरह किसानों को जिरात और कास्त कारी के लिए एक हफ़ते में बैंक से रखम निकालने की हद भी डाहिला कर दी गई है हजार रुपिय का नया नोट निकालने का कोई मनसुबा नहीं है मरकजी वज़ा फानस का बयान उन्होंने कहा कि बैंकों में अब खतर कम हो रही है और मसायल खतम हो रहे है मरकजी हुक Webbben रुज़ किया कि एक हजार रुपिय की नई करनशी पेश करनے का कोई रादा नहीं है मरकज वजर फाइनस और उन्हें जेटली ने आज एक प्रेस कांफरेंस खिताब करते हुए कहा कि अब एक हजार रुपे की नोट नहीं आएगी और मिल्क के 22,500 एटियाम मुशनों को तकनिकी तोर पर अपडेट कर दिया जाएगा जेटली ने एक हजार रुपे और पासुर रुपे की नोट बंद के जाने से पैदा होने वाले सुरतिहाल का जाहिजा लेते हुए कहा कि बेंकों और एटियाम मराकिस पर भीडे में पतत्रीश कमी हो रही है नोट बंदी के मौामले में खुद बीजेपी अमेले भी मुतमाइन नहीं है उन्होंने कहा कि इससे सरमायादारों को फाइदा होगा राजिस्तानी अमेले ने बाद में अपने बायान की तरदीद की नोट बंदी फैसले के बाद शदी तनकितों का सामना कर रही बीजेपी हकुमत को उस वक्त बड़ी शरमंदी के सामना करना पड़ा जब इसकी ही पार्टी की एक लीडर ने संसरी खेस इंकिशाफ किया राजिस्तान के बीजेपी अमेले भवानी सिंग राजावत ने पांसो और एकजार की नोट बंद के जाने के फैसले पर तनकित करते हुए कहा कि बड़े सनदकार जैसे गौतम अडानी और अमबानी ब्रादर्स को हकुमत के इस फैसले की खबलस वक्त इतला मिल चुकी थी कोटा जिले के लाडापूर खलके की नमाइदी करने वाले राजावत ने नई करेंसी के मियार पर भी तनकित करते हुए कहा कि ये करेंसी देखने में ही जाली लगती है ख़़िया तो पर रिकार्ड की गई एक वीडियो में उनका ये बयान रिकार्ड हो गया लेकिन जब ये वीडियो वाइरल किया गया तो रजावत ने ऐसा कोई बयान देने की तरदीद कर दी मुल्क के अवाम नोटों की तब्दीली के लिए परेशान है तो दूसरी तरफ गुजरात के उहदेदार रिश्वत में नए नोट हासिल करके पकड़े गए ये नोट कहां से आए एक सवाल पाबंदी के बाद इसके इमलाग पर खब्दे का मनसुबा रियासती हकूमत आई आरेफ के स्कूल को तहविल में लेने का मनसुबा रखती है मुम्में में वाकिए डॉक्टर जाकर नायक के घर सरकारी एंजियो तनसीम पर मरकेज हकूमत के जरिये यू ए पिये के तहट पाबंदी के बाद हकूमत महाराष्टा ने इदारे के निगराने में जनुब मंबई में वाकिए इसलामिक इंटरनाइशनल स्कूल पर खब्दा करने और एड्मिलिस्टेटर को बिठाने के मनसुबे पर अमल करने का मफैसला किया है माराष्ट के वजिर बराए स्कूल और आला तालीम विनोत तावडे ने कहा कि रियास्टी सरकार को मरकज हकूमत से एक बार नोटिफिकेशन मुस्ल हो जाए और इसके बाद महकूम तालीम इस दिमन में अगदामات करेगा और पाबंदी के बारे में रायज उसलों और जाप आपतों के तहद कारवाई की जाएगी और इस बात का मुकमल खिया रखा जाएगा कि तुल्बा और असादिजा मुतासिर नहों उसकूलों किस तरह हासिल किया जाएगा इसके बारे में बाद में फैसला होगा बुपाल इंकौांटर पर मुस्लिम खायादीन की खामुशी पर उठाया गया सवाल तन्जीम इनसाफ के सुबाई सेक्रЕटरी की मुस्लिम खियादत पर तन्कीद और इंडिया तन्जीम इंसाफ के सुभाई जनल सेक्रेटी और नौजवानों की आवास अमिख जामी ने भुपाल से में सेमी की आठ नौजवान के इंकाउंटर के बाद मुस्लिम सियास्टदानों और मुस्लिम तन्जीमों की खामोशी पर सवाल खड़े किये हैं। उन्हें ने कहा कि आखर ऐसा क्या हुआ है कि मुस्लिम तन्जीमे और मुस्लिम सियास्टदानों ने तो गर्जरूरी मसायल में उन्हें उल्जा रखा है जिसका माशरे से कोई तालियाना दिना नहीं हैं। लेकिन भुपाल इंकॉइंटर पर वो बिलकुल खामोश हैं। उन्हें ने कहा कि भुपाल खतल पर इन सियास्टदानों के मस्यत पसंदी खामोशी पर पुरे मुस्लिम समाच को चोट पहुंची है। भुपाल इंकॉइंटर की अदालती तहकिकात करवाई जाए। सदर जमूरिया, नाइब सदर जमूरिया और वजजिर आजम को मक्तूब रावाना किये गए एडवकेट नाजिया इलाही की मसाई। जिर समाच खायदियों की मुबेना फरार और फिर उनको इंकॉइंटर में हला कर दिये जाने के मौमले को पूरे मुल्क में शक और शुबे की नजर से देखा जा रहा है। मज़े परदेश पूलिस की इसकारवाई पर मुल्क के हर कोने से सवालात उठ रहे हैं। समाच वाधी पार्टी में एक्तिलाफात को खतम करने की कोशिश राम गोपाल यादव की बहाली और तमाम उहदों पर वापसी। समाच वाधी पार्टी में खांदानी तनाज्य के दौराण पार्टी से 6 साल के लिए बरतरफ किये गए राजश भा, रॉकन हो राम गोपाल यादो को दुबारा पार्टी में शामिल गल्यादव के निहीं और आज़ पर ठी पार्टी के खौमी जर्चरिटर्रे के तन्जीम पाकिस्तान के लिए भी खत्रा पाकिस्तान में तुरकी के सदर रजब तयब अर्दूगान का सहफती ज्लास से खताब कि ये शिद्द पसंद तन्जीम पाकिस्तान के सेकूरिटी और अमन के लिए खत्रा है लेकिन पाकिस्तान इसके खिलाफ लड़ाई में हमारे साथ हैं इंतिखाब नाकामी ने मायूस कर दिया था लेकिन अब वो सुकून में है उन्हें अवामी ताइद हासिल हुई थी मगर इलक्टरल कालेज में वो पिछड गई अमरिकी सदारत इंतिखाबाद में शिकस्त के बाद पहली अवामी तकरीब में शिरकत करते हुए हिलरे किलिटर ने एक तकरीब में कहा कि एक हफ़ते खबल डॉलाण टरम के जित के बाद वो सक्त मायूस हो गई थी उन्होंने वाश मैंनमार के रोहिंगिया मुसल्मान बंगलादेश में दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं मैंनमार की फॉझ के हमले बागने वालों को गोलिया मारी जा रही है मैंनमार में फॉच की क्रेकडाउन से बचने के लिए रहोई नगिया मसल्मान अखलियत से तालुक रहे वाले सैकुड़ों अफराद सरहत पारकर के बंगलादेश में दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं नखल मकानी करने वाले अफराद में से बच्चे भी शामिल है बंगलादेशी हुकाम और अनिशाइदिन का कहना है कि जो लोग भागने की कोशिश कर रहे हैं उन्हें गोली आमार कर हलाक किया जा रहा है इंसानी हुक्ड़ों का कहना है कि सैकुड़ों मकानात नजरे आतिश कर दिये गए हैं और गयर मुलकी सहाफियों को इलाखे में दाखिल होने की इजादत नहीं दी जा रही है सीरिया के सदर बच्चाल अलस्त ने कहा कि उन्हें उमीद है कि अमरीका के नौमनतखब सदर डॉलार टरम्प देश्चत गर्दी के खिलाफ जंग में इतिहादी होंगे ताहम उन्होंने टरम्प के बारे में कोई राइदिन है में इह्तियास सी काम लिया बच्चाल रस्त का मज़िद कहना था कि अगर टरम ने देह्चत गर्दी के खिलाफ लडने के वादे को पुरा किया तो वो इनके फित्री इतिहादी होंगे ताहम उन्हों ने ये भी कहा कि उन्हें इस बात पर शक है कि आया ट्रम्प अपने वादों पर अमलावरी करेंगे रूसी सदर ने एक हुकुम नामे पर दस्तखत किये जिसकी रूसे अब रूस इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट से अलाहिदा हो जाएगा रूस के सदर वलामिदरीपुटीन ने एक हुकुम नामे पर दस्तखत किये जिसमें इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट से अहल आदा होने के फैसले की तौसिख की गई है आफरीका के तीन मिल्क भी आईसे सी से अहल आदा हो चुके हैं इन वाकियत के बाद इंटरनाशनल क्रिमिनल कोट के हामियों ने इस इंतिहाई रवे के बाद इतिहात खायम रखने की अपील की है नेदलین के शेर हिक में अदालत के रुकिन मुमाली के सालनाई जलास के पहले दिन जनुबी आफरीका ब्रॉंडो और विम्या के अलग हो जाने का मसला ही जिरे बहस रहा वाजर है कि आलिमी दायरे अख्तियार की हामिली से अदालत के सन 2002 में ख्याम के बाद से अब तक किसी मुल्क ने इससे अलाईदी का फैसला नहीं किया था आकिर में सुर्कियां एक बार फिर रुपने असंबली के हाथों मुख्तलिव डिविजन्स में तरखियाती कामों का संगे बुनियाद शहर को खुबसूरत और साफ सुत्रा बनाना हमारा नस्बुलैन रुपने असंबली का बयान और मज़िद काम करवाने का अजम क्रिशना ट्रिविनल के फैसले से तेलंगाना सरकार मुतमाइन नहीं है 25 विस्थ अवाम को 12 विस्थ पानी की इजराई हैरत अंगेज सुप्रीम कोर्ट से दर्खास करने का मनसुबा मरकाजी हुकूमत अंदरुन तिन दिन मनसुख शुदा नोटों को असरे नू बहाल करे सरमायादारों को फाइदा गरीबों को मुश्किलात बगावत कर देने अर्विन केजरिवाल का मरकाजी हुकूमत को इंतिबा नोटों की तबदीली पहले ही अवाम के लिए मुसीबत बनी हुई थी अवाम को साड़े चार हजार रुपिये ही फराहम किये जा रहे थे मगर अब सिर्फ दो हजार रुपिये ही तक्सीम होंगे माशी सेक्रेटरी का इनकिशाफ खबरी इतनी ही नई खबरों के साथ फिर मुलाखात होगी तब तक के लिए दे अजासत आला हाफिज